Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर में जो भी क्वेश्चन हर एक टॉपिक से पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चंस को इकट्ठा करके मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूं। दोस्तों, जिस भी टॉपिक से जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं पिछले सालों में जितने भी पेपर हुए हैं उनमें से सभी क्वेश्चनों को आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। ये सीरीज नंबर फोर्थ है और सीरीज बाय सीरीज क्वेश्चंस आते रहेंगे। आप डेली बेसिस पे वीडियोज को वॉच करते रहिएगा और अपने तैयारी को स्ट्रांग बनाते रहिए दोस्तों, क्योंकि सफलता एक दिन में नहीं मिलती, इसके लिए रेगुलर बेसिस पे मेहनत करना पड़ता है। तो दोस्तों चलिए चलते हैं, आज का टॉपिक है मांसपेशी तंत्र से जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में उन सब क्वेश्चनों का डिटेल यहाँ पे आपको मिलेगा विद एक्सप्लेनेशन के साथ। दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि मांसपेशी तंतु के संकुचन एलिमेंट कॉन्ट्रैक्टाइल एलिमेंट को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर है मायोफाइब्रिल, यानी जिसे फाइबर कहते हैं, जिसे हिंदी में तंतु कहते हैं। मायोफाइब्रिल क्या होता है दोस्तों? यह मांसपेशी फाइब्रिल भी इसको बोला जाता है, जो एक प्रकार का रॉड के जैसी पेशीय कोशिकाएं होती हैं, पतले पतले धागों के समान। मायोफाइब्रिल लंबे प्रोटीन, एक्टिन और मायोसिन तथा टाइटिन आदि से मिलकर बनी होती है। ये प्रोटीन इन्हें मोटे और पतले तंतुओं के रूप में संगठित कर देते हैं, जिन्हें मायोतंतु या मायोफिलामेंट कहते हैं। ये पेशियों के संकुचन में सहायक होते हैं, जो हमारे पेशी फाइबर होते हैं। जैसा कि दोस्तों मैंने मांसपेशी वाले वीडियो में बताया है कि मांसपेशी फाइबर दो प्रकार के होती हैं, एक रेड मसल फाइबर, एक व्हाइट मसल फाइबर। जो रेड मसल फाइबर होता है वो स्लो ट्विस्ट होता है, जो व्हाइट मसल फाइबर होता है वो फास्ट ट्विस्ट होता है। हमारे लंबे समय की क्रियाओं में रेड मसल फाइबर यूज होता है और कम समय की क्रियाओं में व्हाइट मसल फाइबर यूज होता है, ये आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मांसपेशी कोशिका को कहा जाता है। देखिए मांसपेशी कोशिका को कहा जाता है, तो इसमें सही आंसर क्या होगा? मांसपेशी कोशिका। जैसे दोस्तों हमारे शरीर की सबसे छोटी इकाई कोशिका होती है, उसी तरह मांसपेशी की सबसे छोटी इकाई यानी मांसपेशी कोशिका क्या होती है? तंतु। जो मांसपेशी तंतु होता है, जिसे मायोफाइब्रिल भी कहते हैं, फाइबर भी कहते हैं, तो वो हमारे मांसपेशी की कोशिका, या इस तरह से कहा पूछ सकता है कि मांसपेशी की इकाई क्या है, तो मांसपेशी तंतु है।
मायोसाइट या मांसपेशी कोशिका को मांसपेशी तंतु भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मांसपेशी तंतु का समूह किसके द्वारा ढका होता है? इस क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा दोस्तों कि मांसपेशी तंतु के समूह यानी कि जो भी मांसपेशी फाइबर होता है अलग-अलग, उनके समूह को इकट्ठा कर देंगे तो उसके समूह को कौन ढका, किसके द्वारा ढका रहता है? वो किसके द्वारा ढका रहता है? मांसपेशी तंतु का समूह तो पेरीमाइसियम से ढका होता है। किससे ढका होता है? पेरीमाइसियम से ढका होता है। इसमें क्या होता है कि जैसे कि मांसपेशी के बहुत सारे लेयर होते हैं, जैसे कि इंडोमाइसियम, पेरीमाइसियम, एपीमाइसियम, एक प्रकार के संयोजी ऊतक होते हैं। इनमें से जो दोस्तों एंडोमाइसियम होता है वो प्रत्येक अकेले मांसपेशी को ढकता है, यानी कि जो एक, एक मांसपेशी तंतु है सिर्फ उसको कौन ढकता है? इंडोमाइसियम ढकता है। एंड दोस्तों मांस पेरीमाइसियम जो होता है मांसपेशी तंतु के समूह को ढकता है। जहां भी तंतु के समूह शब्द आए, समूह, वहां पेरीमाइसियम ढकेगा, और अकेले मांसपेशी आए तो इंडोमाइसियम ढकेगा। और दोस्तों जो एपीमाइसियम होता है वो संपूर्ण मांसपेशी को ढकता है। किसको ढकता है? वो संपूर्ण मांसपेशी को ढकता है। तो आपको क्या ख्याल रखना है, जब अकेले तंतु, जब अकेले मांसपेशी तंतु हो तो उसको एंडोमाइसियम ढकती है, और जब मांसपेशी के समूह हो उसको पेरीमाइसियम ढकती है। एंड संपूर्ण मांसपेशी को, जो मांसपेशी का पूरा बंडल होता है, तंतुओं का बंडल, फाइबर्स का बंडल होता है, उस पूरे मांसपेशी को ढकता है, मांसपेशी को ढकता है एपीमाइसियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कंकालीय पेशी में प्रत्येक पुलिका यानी फासिक्युलस के चारों ओर संयोजी ऊतक आच्छादित रहती है, वो क्या कहलाता है? दोस्तों जैसे कि मांसपेशी तंतु के समूह को ही फासिक्युलस बोला जाता है, पुलिका बोला जाता है। अब तो आप इसका सही आंसर दे सकते हैं। तो मैंने अभी क्या बताया कि एक मांसपेशी तंतु को ढकता है इंडोमाइसियम, मांसपेशी तंतु के समूह को ढकता है पेरीमाइसियम, और ऐसे ही करके मांसपेशी तंतु के समूह बनते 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 कई समूहों का बंडल हो जाता है और उस पूरे मांसपेशी को ढकता है एपीमाइसियम। तो यहाँ पे क्या पूछ रहा है, प्रत्येक पुलिका यानी फासिकुलस मांस कंकाली पेशी के प्रत्येक पुलिका या फासिकुलस के चारों ओर संयोजी ऊतक आच्छादित रहता है, तो ये क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है पेरीमाइसियम।
दोस्तों कंकालीय पेशी जो हमारा स्केलेटल मसल्स होता है वो हमारी हड्डियों से टेंडन द्वारा जुड़ा होता है और वह कंकाली पेशी अस्थियों, लिगामेंट, त्वचा तथा अन्य पेशियों से जुड़ी रहती है। इन पेशियों का प्रत्येक तंतु जो होता है सार्कोलेमा नामक झिल्ली से ढका रहता है। इन जो पेशियों का प्रत्येक तंतु जो है, प्रत्येक तंतु किससे ढका रहता है? सार्कोनामा सार्कोलेमा नामक झिल्ली से ढका रहता है। ये तंतु समूहों से संगठित होकर छोटे छोटे बंडल्स बनाते हैं जिन्हें फासिक्यूलिस कहते हैं। कंकाली पेशी में प्रत्येक फैसिक्यूली के चारों ओर एक मोटी मेम्ब्रेन पेरीमाइसियम होती है जिसमें वह बंधे रहते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्कोप्लाज्म पाया जाता है। दोस्तों जैसे कोशिका के अंदर जो द्रव भरा रहता है उसको साइटोप्लाज्म कोशिका द्रव्य कहते हैं, उसी तरह जो मांसपेशी तंतु के अंदर जो द्रव्य भरा रहता है उसको सार्कोप्लाज्म कहते हैं। तो इसका सही आंसर होगा सार्कोप्लाज्म पाया जाता है, किसमें पाया जाता है? मांसपेशी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांसपेशियों में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है?
कोशिका में।
तो मांसपेशियों में कौन सा प्रोटीन प्रोटीन पाया जाता है? एक्टिन एंड मायोसिन प्रोटीन पाया जाता है। दोस्तों मांसपेशियां मानव शरीर में लगभग 40 से 45% भाग बनाती हैं। इनमें संकुचन के कारण ही मानव अधिकांश या बहुत सारी गमन क्रियाएं हमारे अंगों की गति होती है। जो हमारी मांसपेशी फ्लेक्शन एक्सटेंशन यानी संकुचन प्रसारण करती है तभी हमारे शरीर में गति उत्पन्न होती है। इनमें मुख्यतः एक्टिन व मायोसिन नामक संकुचनशील प्रोटीन पाया जाता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोटा फिलामेंट में लंबा प्रोटीन समाविष्ट होते हैं तो उसे हम किस नाम से जानते हैं? दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि हमारे मांसपेशी में प्रोटीन फिलामेंट होते हैं, कौन कौन से? एक्टिन और मायोसिन। जो एक्टिन होता है दोस्तों वो पतला फिलामेंट होता है और मायोसिन जो होता है वो मोटा फिलामेंट होता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, मोटा फिलामेंट में लंबा प्रोटीन समाविष्ट होते हैं जिनका क्या नाम है? मायोसिन। अगर पतला बोलता तो एक्टिन हो जाता, ठीक है। जीव विज्ञान की भाषा में फिलामेंट प्रोटीन की लंबी श्रृंखला को कहते हैं। यह बाल, मांसपेशियों इत्यादि में पाई जाती हैं। कठोरता और मजबूती के लिए यह आपस में जुड़ी रहती हैं। मायोसिन मोटा मोटा फिलामेंट्स होता है यानी थिक फिलामेंट्स होता है एंड यह मांसपेशियों में पाई जाती है। मांसपेशियों के संकुचन में यह महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लाल तंतु से बनी स्लो ट्विस्ट मांसपेशियां उपयुक्त होती हैं। इसका आंसर, सही आंसर दीजिए दोस्तों। जैसे कि अभी मैंने बताया कि हमारी मांसपेशी में दो प्रकार के फाइबर्स यानी तंतु पाए जाते हैं, red muscle fibre and white muscle fibre. Red muscle fibre जो होता है वो स्लो ट्विस्ट फाइबर होता है, जो हमारे लंबी अवधि की क्रियाओं के लिए होता है, यानी सहनशीलता वाले क्रियाओं के लिए होता है। एंड जो व्हाइट मसल फाइबर होता है वो कम अवधि की क्रियाओं के लिए होता है, यानी यानी अनएरोबिक क्रियाओं के लिए होता है। जबकि रेड मसल फाइबर जो स्लो ट्विस्ट होता है वह एरोबिक क्रिया यानी लंबी अवधि की क्रियाओं के लिए जिसमें सहनशीलता की आवश्यकता होती है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? सहन शक्ति के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पेशीय विज्ञान का जनक किसे कहते हैं? तो पेशी विज्ञान के जनक अरस्तु को कहा जाता है दोस्तों। और उन्होंने मनुष्य के शरीर में गुरुत्वाकर्षण के नियमों एवं गति तथा उत्तोलक लीवर के सिद्धांतों को भी इन्होंने ही प्रतिपादित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, Kenisiology का अध्ययन से संबंधित है। किस अध्ययन से संबंधित है हमारा Kenisiology? मानव क्रियाओं से, कि मोटर क्रियाओं से, कि शारीरिक स्वस्थता से, कि मानव कार्य विज्ञान से? तो मानव की जो क्रियाएं हैं उससे संबंधित Kenisiology यानी गति विज्ञान। तो हाँ, गति विज्ञान में हमारे मानव की क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। तो इसका सही आंसर होगा मानव क्रियाओं से। दोस्तों Kenisiology शब्द जो है ग्रीक भाषा के शब्द किन्सेस से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है गति, एंड लोगोस शब्द का अर्थ होता है ज्ञान अथवा अध्ययन। तो इसका तात्पर्य हुआ Kenisiology, जिसका व्याख्या हुआ गति के अध्ययन से की जाती है। Kenisiology शब्द विषय एक संगठित तथा विधिवत ज्ञान का ढांचा है, इसलिए इसे विज्ञान कहा गया, क्योंकि मानवीय निष्पादन से जुड़ी गतियों के संबंध में इसमें विवेचना की जाती है, इसलिए संक्षिप्त में इसे मानव गति विज्ञान का अध्ययन कहा जाता है। एंड दोस्तों गति विज्ञान यानी Kenisiology के जनक कौन है? तो Kenisiology के जनक, गति विज्ञान के जनक हैं अरस्तु। गति विज्ञान कहें, Kenisiology कहें, पेशी विज्ञान कहें, इसके जनक आपके अरस्तु ही होंगे। पेश नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेशीय विज्ञान के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? किसका अध्ययन किया जाता है? शारीरिक बनावट का, कि बीमारियों का, कि गति का? तो पेशी विज्ञान के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? गति का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में मांसपेशियों के प्रकार होते हैं। कौन कौन से हमारे शरीर में मांसपेशी के प्रकार होते हैं दोस्तों? जैसा कि आप सबको पता होगा कि रेखित, अरेखित और हृदय पेशियां पाई जाती हैं हमारे शरीर में। तो इसमें सही आंसर क्या होगा? Voluntary, involuntary and cardiac muscles. ठीक है दोस्तों, वॉलेंट्री यानी रेखित पेशी, इनवॉलेंट्री अरेखित पेशी एंड कार्डियक यानी हृदय पेशियां। तो इसमें सही आंसर होगा voluntary, involuntary and cardiac muscles. दोस्तों पेशियां शरीर का, हमारे शरीर में जो है छह सौ उनतालीस पेशियां पाई जाती हैं। चालीस से पैंतालीस परसेंट भाग हमारा शरीर का बनाती हैं केवल पेशियां, यानी सबसे ज्यादा। रेखित पेशियां यानी वॉलेंट्री पेशियां और रेखित पेशियां यानी इनवॉलेंट्री पेशियां, कार्डियक यानी हृदय पेशियां होता है दोस्तों। इसलिए इसका दूसरा नाम भी आपको याद रखना आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्थियों के साथ जुड़ी पेशियां होती हैं। अस्थियों के साथ कौन सी पेशियां जुड़ी रहती हैं दोस्तों? रेखित पेशियां। जो रेखित पेशियां होती हैं, स्केलेटल मसल्स होती है, वो हमारी अस्थियों से जुड़ी होती हैं टेंडन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, संधि और पेशियों के बीच स्थित अभिग्राहक को कहते हैं। संधि और पेशियों के बीच जो स्थित अभिग्राहक होता है उसको दोस्तों कहते हैं स्वामित्व अभिग्राहक, यानी इसको इंग्लिश में कहते हैं प्रोप्रायोसेप्टर्स। यह क्या करता है दोस्तों? स्वामित्व अभिग्राहक या स्वाम्य ज्ञानेंद्रियां प्रोप्रायोसेप्टर्स जो होता है हमारे संधि और पेशियों के बीच, पेशियों, संधियों, कंडराओं, स्नायुओं आदि में स्थित संवेदी तंत्रिका तंतुओं के स्वतंत्र व नग्न छोर होते हैं और ऐच्छिक गतियों, तनाव, खिंचाव, संतुलन, दबाव आदि के कारण उत्पन्न अंतः उद्दीपनों को ये सब ग्रहण करते हैं, जिससे हमें एक गति करने या कार्य करने के लिए उत्प्रेरित करते हैं। तो यह संवेदी जो उस सबको ग्रहण करते हैं, जो भी हम कार्य करते हैं या देखते हैं, सुनते हैं, उसको ग्रहण करके हमारे मस्तिष्क तक ये सब पहुंचाते हैं प्रोप्रायोसेप्टर्स। नेक्स्ट है दोस्तों, मांसपेशियां जो इच्छा या दिमाग से संचालित होती हैं उसे हम क्या कहते हैं? कौन सी मांसपेशी कहते हैं? ऐच्छिक मांसपेशी। दोस्तों हमारे शरीर में तीन प्रकार की मांसपेशियां पाई जाती हैं, ऐच्छिक, अनैच्छिक और हृदय पेशियां। ऐच्छिक पेशियां जो होती हैं वो हमारी इच्छा अनुसार कार्य करती हैं या हमारे हाथ पैरों में पाई जाती हैं।
एंड ये हमारे स्केलेट, ये स्केलेटल मसल्स कहलाती हैं, हमारे हड्डियों से जुड़ी होती है टेंडन के द्वारा। एंड अनैच्छिक पेशियां जो होती है दोस्तों उस पर हमारा कोई नियंत्रण नहीं होता है और हमारी इच्छा अनुसार नहीं, अपने आप कार्य होता रहता है। जैसे हमारे आंतरिक अंगों में ये पाया जाता है अनैच्छिक पेशियां, जैसे हमारे अमाशय में भोजन जाना, अमाशय से छोटी आंत में जाना एंड उससे बड़ी आंत में जाना, ये सब क्रियाएं जो होती हैं आपके अनैच्छिक पेशियां का होता है। एंड तीसरा होता है हृदय पेशियां दोस्तों, जैसे कि ये भी अनैच्छिक प्रकार का ही होता है, ये भी अपने आप कार्य करता है और इसके रुक जाने पर इंसान की मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अनैच्छिक पेशी का दूसरा नाम क्या है? अनैच्छिक पेशी का दूसरा नाम क्या है? अरेखित पेशी। दोस्तों अरेखित पेशी जैसा कि मैंने बताया, खोखलो अंतरांगों, हमारे आंतरिक अंगों में जैसे आहार नाल, मूत्राशय, पित्ताशय, श्वास नली, गर्भाशय, योनि, जनन और रुधिर वाहिनियों आदि में पाया जाता है। आदि की दीवार, शिश्न, प्लीहा, नेत्रों, त्वचा की डर्मिस में पाया जाता है। इनका अस्थियों से कोई संबंध नहीं होता है, अर्थात ये अनैच्छिक पेशियां होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय की मांसपेशियां किस प्रकार की होती हैं? ऐच्छिक होती है कि अनैच्छिक होती है दोस्तों? अनैच्छिक होती है हमारे हृदय की मांसपेशियां। हृदय की मांसपेशियां लगातार फैलती और सिकुड़ती रहती हैं तथा समस्त जीवन के दौरान बिना थकावट के लगातार काम करती रहती हैं। यह अनैच्छिक मांसपेशियां हैं जिन पर हमारा कोई नियंत्रण नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मांसपेशियों में किस तत्व के पर्याप्त होने से खिलाड़ी देर तक नहीं थकता है? कौन सा तत्व होगा जिससे हमारे मांसपेशियों में पर्याप्त होगा, जिससे हम देर तक काम करेंगे तो थकेंगे नहीं दोस्तों? कौन सा तत्व होता है? ग्लाइकोजन। इसलिए हमको कार्य करते समय या जो एथलीट होता है वो ज्यादातर कौन सा भोजन लेता है? कार्बोहाइड्रेट लेता है। कार्बोहाइड्रेट क्या होता है? वो हमारे शरीर में जाकर के ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है और हमें ऊर्जा प्रदान करता है, और जो बचा होता है वो ग्लाइकोजन में कन्वर्ट होकर हमारे शरीर में इकट्ठा हो जाता है, लीवर में और मांसपेशियों में। तो यही बात है, यहाँ पे क्वेश्चन है किस तत्व के पर्याप्त होने से खिलाड़ी देर तक नहीं थकता है? तो ग्लाइकोजन के। और कार्बोहाइड्रेट दो प्रकार के होते हैं दोस्तों, साधारण कार्बोहाइड्रेट एंड जटिल कार्बोहाइड्रेट, और उसमें भी दो तीन प्रकार के होते हैं, monosaccharide, polysaccharide, monosaccharide, disaccharide and polysaccharide. बहुत सारे जैसे glucose, fructose, galactose, sucrose, maltose व लैक्टोज आदि साधारण कार्बोहाइड्रेट तथा इस प्रकार के कार्बोहाइड्रेट पानी में घुलनशील होते हैं, इस स्वाद में मीठे होते हैं, इनको शुगर या शर्करा कहा जाता है। जैसे दोस्तों स्टार्च, डेक्ट्रिन्स, ग्लाइकोजन व सेलुलोज ये जटिल कार्बोहाइड्रेट कहा जाता है। ग्लाइकोजन तत्व की वजह से खिलाड़ी देर तक नहीं थकता है। दोस्तों जब कार्बोहाइड्रेट का पार्ट्स, पार्ट में, पार्ट्स पे मैं वीडियो बनाऊंगी तो उसके बारे में डिटेल में बताऊंगी। यहाँ बस इतना ही।
नेक्स्ट है दोस्तों, टेलर्स मसल कहा जाता है। टेलर मसल किसे कहा जाता है? जैसा कि आप सबको पता होगा, सार्टोरियस मसल जो हमारे शरीर की सबसे लंबी मांसपेशी होती है, हमारे हिप से शुरू होकर हमारे जांघ तक, निचले जांघ तक जाती है, निचले घुटने तक जाती है दोस्तों। पतली सी रिबन के आकार की हमारी पेशी होती है। जैसा कि मैंने मसल्स के पर सभी वीडियोज बनाए हैं, मसल से रिलेटेड जो भी वीडियो आप देखना है हमारे चैनल के Playlist में जाकर के देख सकते हैं। तो टेलर मसल किसे बोला जाता है दोस्तों? सार्टोरियस मसल को। इस sartorius tailor muscle tailor muscle का ही दूसरा नाम सार्टोरियस होता है। यह हमारे शरीर की सबसे लंबी मांसपेशी होती है। सार्टोरियस मसल पैर के ऊपरी भाग में पाई जाती है। दोस्तों बहुत सारे मसल्स होते हैं, जैसे कि हमारा डेल्टाइड मसल, जिसे लिफ्टर मसल्स के नाम से जाना जाता है, जो हमारे कंधे की मसल्स होती है उसको लिफ्टर डेल्टाइड मसल कहते हैं, वो लिफ्टर मसल कहलाता है। डेल्टाइड मसल कंधे में पाई जाती है। और गैस्ट्रोनीमियस मसल्स कहाँ पाया जाता है दोस्तों? हमारे जांघ के निचले, घुटने के निचले पिछले वाले भाग में तथा हैमस्ट्रिंग मसल्स भी हमारे जांघ के पीछे वाले भाग में पाया जाता है। दोस्तों नेक्स्ट है कि फेंकने से जुड़े खेल स्पर्धाओं में संलग्न मुख्य पेशी का क्या नाम है? बताइए। जो हम हमें फेंकने के काम आता है, किसी मतलब थ्रोइंग मसल्स कौन है? मेन मकसद यहाँ पूछ रहा है कि थ्रोइंग मसल्स कौन है, कौन सा ऐसा मसल्स है जो फेंकने में काम आता है, थ्रो करने में। तो यहाँ पे कौन सा आता है? जैसे कि दोस्तों इंग्लिश में यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, पेक्टोरलिस मेजर मसल्स जो होता है वो हमें थ्रो करने में काम आता है, धकेलने में काम आता है। तो इसमें होगा ऑप्शन नंबर बी, बृहद अंश पेशी, जिसे पेक्टोरलिस मेजर बोला जाता है। यह हमारे थ्रोइंग मसल्स होता है जो धकेलने या ऊपर उठाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है, जो हमारे वक्ष पर होता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आमाशय में पदार्थ के प्रवेश की अनुमति देने वाले पेशी वलय कहलाता है। जो आमाशय में जो हम खाना खाते हैं सबसे पहले कहाँ जाता है? आमाशय में। आमाशय को ही पेट बोला जाता है। आमाशय में, स्टोमच में पदार्थ के प्रवेश की अनुमति देने वाले पेशी वलय कहलाता है। कौन सा ऐसा पेशी वलय है जो हमारे आमाशय में भोजन के पदार्थ को प्रवेश की अनुमति देता है कि तुम आओ? यह होता है हृदय संवरणी, हृदय संवरणी, हृदय नहीं हृदय संवरणी। यानी आमाशय में पदार्थ के प्रवेश की अनुमति देने वाले पेशी वलय हृदय संवरणी यानी कार्डियक स्पाइनेक्टर बोला जाता है।
स्पाइन स्पाइंटर बोला जाता है, जो अमाशय तथा ग्रास नली के मध्य खुलता है। किसके मध्य पूछता है? अमाशय, जो हमारे हमारा भोजन मुख से होते हुए ग्रास नली होता है, ग्रास नली से होकर के अमाशय में जाता है। जहां पे ग्रास नली से अमाशय में जाता है वहीं पर ये खुलता है, जिससे ग्रास नली से भोजन अमाशय में चला जाता है। यह ये हृदय संवरणीय कार्डियक वलय कहलाता है, कार्डियक पेशी वलय कहलाता है तथा प्रायः तरल और ठोस पदार्थों के गमन को नियंत्रित करता है। यानी कि जो हमारा ग्रास नली होता है उसका जो अंतिम पोजीशन होता है जहाँ पे वो ग्रास नली से अमाशय में प्रवेश करता है, उस द्वार को कार्डियक बोला जाता है, ये समझ लीजिए, या हिंदी में बोलेगा तो हृदय संवरणी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्यादातर मांसपेशियां जो कूल्हे के जोड़ को गति प्रदान करती हैं उसका उद्गम होता है कहाँ पे होता है? ज्यादातर वो मांसपेशी जो कूल्हे के, हमारे जो कूल्हे के जोड़ होते हैं उनको गति प्रदान करती हैं, उनका ज्यादातर उद्गम कहाँ पे होता है? तो हमारे श्रोणी से होता है। कहाँ से होता है? श्रोणी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि श्रोणी को मोड़ने में प्रयुक्त पेशी के रूप में जाना जाता है। कौन सा पेशी ऐसा है जो हमारी श्रोणी को मोड़ने में काम आता है? तो कौन आता है दोस्तों? चतुःशिरस्क, यानी कि इसको इंग्लिश में बोला जाता है क्वाड्रिसेप्स मसल्स, जो जांघ के अग्रभाग पर सामने सामने होता है हमारे जांघ के क्वाड्रिसेप्स मसल्स, वो हमें घुटने के सीधा रखने, क्या घुटने को सीधा रखने और श्रोणी यानी हिप को मोड़ने में प्रयुक्त होता है। इसको ध्यान में रखिएगा। और दोस्तों जो हमारा क्वाड्रिसेप्स मसल्स होता है जो हमारे जांघ पर पाया जाता है, जांघ के अग्रभाग में, आगे वाले भाग में पाया जाता है घुटने के ऊपर, वो क्वाड्रिसेप्स मसल जो है क्या करता है तो आप जानेंगे, घुटने को सीधा रखने में काम आता है, हमारे श्रोणी यानी हिप को मोड़ने में काम आता है, घुटने को सीधा रखने में और हिप को मोड़ने में का, काम आता है। यह चार पेशियों से मिलकर बना होता है क्वाड्रिसेप्स दोस्तों, क्योंकि इसको चतुर्शिरस भी बोला जाता है। ये चार पेशियों से मिलकर क्वाड्रिसेप्स मसल्स बोला बना होता है। किस कौन कौन से चार पेशियों का सम्मिलित रूप होता है? Rectus femoris, vastus lateralis, vastus medialis, vastus intermedialis, इन चारों से मिलकर क्वाड्रिसेप्स मसल बना होता है दोस्तों। और श्रोणी को मोड़ने में प्रयुक्त होती है और घुटने को सीधा रखने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि कोहनी की संधि को मोड़ने, फ्लेक्शन एवं विस्तार एक्सटेंशन में कौन सी मांसपेशी सहायक होती है?
कोहनी की संधि को मोड़ने, जो हमारी कोहनी होती है उसको मोड़ने में, जो हाथ की कोहनी होती है उसको मोड़ने यानी फ्लेक्शन करने में एंड विस्तार यानी एक्सटेंशन करने में कौन सी मांसपेशी सहायक होती है? तो बाइसेप्स एंड ट्राइसेप्स मसल्स, जो हमारे हाथ की बाइसेप्स एंड ट्राइसेप्स मसल होती है, जो हमारे दोस्तों ह्यूमरस जो हमारी हड्डी होती है उसके ऊपर आगे वाले भाग में जो बाइसेप्स मसल्स होती है एंड उसके पीछे भाग में ट्राइसेप्स मसल होती है, वो हमारे कोहनी के हमारे जो एल्बो जो होता है उसको हमको मोड़ने यानी फ्लेक्शन करने में और विस्तार यानी एक्सटेंशन करने में वो सहायक होती है, सहायक मांसपेशी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि ट्राइसेप्स पेशी का मुख्यतः निम्नलिखित निम्नलिखित किस प्रक्रिया से संबंध है? जो हमारा ट्राइसेप्स मांसपेशी होता है, जो हमारे हाथ के ऊपरी जो हमारा ह्यूमरस हड्डी होता है उसके पीछे ट्राइसेप्स होती है, उसके ऊपर जो होता है बाइसेप्स होता है, तो जो हमारे पीछे होता है वो ट्राइसेप्स, जो ऊपरी बांह के पीछे जो होता है ट्राइसेप्स मसल्स किस प्रक्रिया से संबंध रखता है? स्कंद बंद आकुंचन से। दोस्तों यहाँ पे तो आपको दिमाग लगाना है, आपको देखना है कि हमारा जो हमारा मांसपेशी होता है वो पीछे वाले बाह में होता है, तो स्कंद से संबंध होगा नहीं। एंड दूसरा ऑप्शन है कोहनी विस्तार। तो दोस्तों ये हमारा ट्राइसेप्स जो होता है कोहनी के विस्तार में सहायक होता है। हमारे कोहनी के विस्तार में कौन सहायक होता है? ट्राइसेप्स मसल्स, यानी फैलाने में। वही पूछ देगा कि कोहनी को मोड़ने में कौन सहायक होता है, तो बाइसेप्स मसल होता है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि आपको अच्छे से समझ आया होगा हर एक प्रश्न। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक भी शेयर किया कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे मैं रेगुलर बेसिस पे वीडियो आपके लिए अपलोड कर सकूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।